हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सभी लोग। फिर से स्वागत है आपका आपके ही यूट्यूब चैनल ipaperclasses में। और दोस्तों जैसे कि मैं आपके लिए आज लेके आया हूँ दोस्तों एक इम्पोर्टेंट सेशन। आज मेरे सेशन जो है दोस्तों वो है mcq। कौन सा है दोस्तों? mcq। क्योंकि आपके पिछले दो दिन से वीडियो नहीं आ पा रही थी, क्योंकि दोस्तों मैं भी मतलब, अ, बीमार पड़ गया था दोस्तों। और साथ ही के साथ मैं आपको बता दूं मैं, क्योंकि रक्षाबंधन था, रक्षाबंधन के सभी अपने अपने मामा जी के यहाँ जाते हैं, इस तरीके की प्रॉब्लम्स हो गई थी दोस्तों। तो ये सारा कुछ दो दिन में दिक्कत आई थी। तो चलो वो तो जो हुआ सो हुआ, उसे छोड़ते हैं और चलते हैं दोस्तों, अपना कंटिन्यू करते हैं क्लास को, ठीक है। तो आज का सेशन मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। क्या रहने वाला है दोस्तों? मोस्ट इंपॉर्टेंट रहने वाला है। अब आज हम करेंगे दोस्तों कौन सा? history का mcq। कौन सा दोस्तों? history के mcq, ठीक है। आज से हम अपनी कंटिन्यू क्लास कर लेते हैं, ठीक है ना दोस्तों। और चलते अपने टाइम वेस्ट ना करते हैं वीडियो की ओर। और वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं क्या चाहूँगा दोस्तों आपसे, आप जानते होंगे, सब्सक्राइब जरूर कर लेना। क्या कह रहा हूँ दोस्तों, सब्सक्राइब जरूर कर लेना आप हमारे चैनल को। और आज हमारा जो सेशन है देख पा रहे होंगे आप अपनी स्क्रीन पर, क्या है, history of Indian railway and DFCCIL MCQs। मैंने इसमें आपके mcq लिए हैं क्योंकि आपका एग्जाम नज़दीक है, आप जानते ही हैं ऑलरेडी। फिर भी मैं आपको एक बार क्या कर देता हूँ दोस्तों, अवेयर कर देता हूँ, जिससे कि आपको क्या होता रहे, मोटिवेशन मिलता रहे, ठीक है। तो आज हम इसमें थोड़े से mcq करेंगे और प्लस करंट अफेयर्स करेंगे, वो भी RAILWAY से रिलेटेड। कौन सी दोस्तों? RAILWAY से रिलेटेड हम करंट अफेयर्स भी करेंगे कुछ क्वेश्चन, ठीक है। तो आज का जो सेशन है दोस्तों वो हमारा है Practice Set 10, यानी कि 10 का दम। क्या दोस्तों, हमने अब तक कितने Practice Set कर लिए हैं? 9 Practice Set कर लिए हैं history के। किसके दोस्तों? history के अब तक हमने 9 Practice Set कर लिए हैं। तो आज जो बन जाता है हमारा, आज जो स्टार्ट करेंगे हम वो है 10वां, यानी कि 10 का दम, ठीक है। तो ये तो एक वो था ipaperclasses। और आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, ठीक है ना। तो बहुत ही जल्दी से जल्दी सब्सक्राइब करिए और चलते हैं अपने वीडियो की ओर टाइम वेस्ट ना करते हुए। तो बेस्ट ऑफ लक। आइए दोस्तों देखते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा। सबसे पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, question, which railway zone recently on twenty nine March twenty twenty one India's first fully electrified railway zone has become? That's means हाल ही में 29 मार्च 2021 को कौन सा RAILWAY जोन भारत का प्रथम पूर्ण विद्युतीकरण RAILWAY जोन बन गया है? तो बताइए जरा दोस्तों, आप देख पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर, ये करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है। कौन सा दोस्तों? करंट अफेयर से रिलेटेड क्वेश्चन है। 29 मार्च, देख रहे हो ना, कौन सा? 29 मार्च। तो बताइए दोस्तों, इसमें आपका ऑप्शन नंबर ए दक्षिण पूर्वी RAILWAY जोन, ऑप्शन बी उत्तर पश्चिम RAILWAY जोन, ऑप्शन सी पश्चिम मध्य RAILWAY जोन, ऑप्शन डी उत्तर मध्य RAILWAY जोन।
बताइए दोस्तों। तो इसका आंसर हो जाएगा आपका कौन सा? पश्चिम मध्य RAILWAY जोन। कौन सा? पश्चिम मध्य RAILWAY जोन। ये सबसे पहला ऐसा RAILWAY जोन है जो कम्प्लीटली क्या हो गया दोस्तों, इलेक्ट्रीफाइड हो गया है। कैसे, देखते हैं, आगे चलते हैं दोस्तों। मैंने इसके बारे में आपको बताने की पूरी पूरी कोशिश की है। ये है दोस्तों आपकी स्क्रीन पर पश्चिम मध्य RAILWAY जोन, जो कि कोटा मंडल के श्रीनगर में स्थित है। कहाँ पर है दोस्तों? कोटा मंडल के श्रीनगर में ये स्थित है, ठीक है। और यह पूर्ण रूप से विद्युतीकरण होने वाला प्रथम RAILWAY स्टेशन है, यानी कि इस तरीके का जो इस राज्य का है। कौन से दोस्तों? श्रीनगर का। वर्तमान में भारत के कितने RAILWAY जोन है टोटल दोस्तों? 18 जोन है, जिसमें से एक पश्चिम मध्य RAILWAY जोन है जो कि 1 अप्रैल 2003 को बना था और इसका ही मुख्यालय कहाँ पर है? जबलपुर में स्थित है। तो पश्चिम मध्य RAILWAY का मुख्यालय कहाँ पर है? एक तो जबलपुर में हो गया और ये श्रीनगर में स्थित है। दूसरा क्वेश्चन, ठीक है ना। और ये कम्प्लीटली क्या हो गया दोस्तों? इलेक्ट्रीफाइड हो चुका है, ठीक है। तो कौन सा RAILWAY जोन दोस्तों? हमारा पश्चिम मध्य RAILWAY जोन, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। इसी तरीके के दोस्तों आपके मैंने करंट अफेयर से लिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्या है दोस्तों। हाल ही में भारत सरकार ने रुपए की रोपे की रो <clears throat> सॉरी दोस्तों, एक थोड़ा मिसप्रिंटिंग हो गया यहाँ से। हाल ही में भारत सरकार ने ropax jetty project, ropax jetty project की परियोजना मंजूरी दी है इसकी, यानी कि ये एक हमारी क्या है, पोत वहन होता है ना दोस्तों, पोत वहन इस तरीके का, जिसपे हम हाँ क्या होता है दोस्तों, शिप चलते हैं, उस तरीके की एक योजना है। ये थी हमारी ropax jetty project. Ropax jetty परियोजना को मंजूरी दी है, यह किस राज्य में स्थित है दोस्तों? अच्छा क्वेश्चन है ये आपका करंट अफेयर से, ठीक है ना। तो बताना जरा दोस्तों इसमें कौन सा ऑप्शन हो सकता है हमारा। इसमें आपका कौन सा, उड़ीसा। कौन सा है दोस्तों? उड़ीसा, ठीक है। तो उड़ीसा राज्य में स्थित है रोपैक्स जेटी परियोजना। क्या है इसके बारे में भी बताएंगे हम आपको, ठीक है। उड़ीसा, अब दोस्तों हाल ही में उड़ीसा के जो सीएम हैं वो कौन है, आपको एक क्वेश्चन तो ये हो गया आपकी स्क्रीन पर, बताना जरा मुझे कमेंट बॉक्स में। और साथ ही मुझे बताना उड़ीसा में एक डैम है दोस्तों, कौन सा डैम जो विश्व भारत में टॉप में आता है, ठीक है ना, भारत में टॉप में आता है वो डैम है, वो भी मुझे बताइए कौन सी नदी पे बना हुआ है, साथ में वो भी बताइए, ठीक है ना। तो उड़ीसा में कौन सी नदी पर एक सबसे बड़ा डैम बना हुआ है, वो नदी तो आपको पता ही है कौन सी है, महानदी। तो बताओ जरा दोस्तों कौन सा डैम है वो, ठीक है ना। आगे चलते हैं दोस्तों, इस तरीके के क्वेश्चन आपके लिए लिए हुए हैं करंट अफेयर से। अगला क्वेश्चन है, आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्या है, recently between which two cities railways first oxygen express started. हाल ही में RAILWAY की पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस किन दो शहरों के बीच में शुरू हुई, यानी कि किन दो शहरों के बीच में हाल ही में RAILWAY ऑक्सीजन एक्सप्रेस जो थी वो चलाई गई थी, किन किन शहरों के बीच में चलाई गई थी, ठीक है ना। तो ये एक पहल थी कोविड नाइन्टीन के टाइप में। किसमें दोस्तों? कोविड नाइन्टीन के हमारा टाइम चल रहा था, उस टाइम पे दोस्तों ऑक्सीजन की डिमांड बहुत ज़्यादा हो रही थी। तो उसी के टाइम पीरियड में दोस्तों क्या हुआ था कि जो हमारी RAILWAY थी, RAILWAY ने ऑक्सीजन के लिए एक स्पेशल ट्रेनें चलाई थी। तो सबसे पहली ट्रेन कौन कौन से सिटी के बीच में चली थी आपको मुझे बताना है। Option A Mumbai Thane, B Nashik Danapur, C Visakhapatnam या डी वाराणसी। बताइए ज़रा दोस्तों।
तो इसमें आपका ऑप्शन हो जाएगा मुंबई टू विशाखापट्टनम। मुंबई से लेके विशाखापट्टनम के बीच में चलाई गई थी दोस्तों पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन, ठीक है। ये हमारी रोल ऑन और रोल ऑफ यानी कि आर ओ आर ओ सर्विस पर डिपेंड थी, आर रो रो, ठीक है ना। आपने देखा हो ना, R O R O, roll on roll off हमारी सर्विस पर डिपेंड थी ये वाली, ठीक है ना। मुंबई से विशाखापट्टनम के बीच चलाई गई थी, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आप देख भी पा रहे होंगे। चलो दोस्तों पहले इसके बारे में थोड़ा पढ़ लेते हैं शॉर्ट नोट्स में। भारतीय RAILWAY लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन और ऑक्सीजन सिलेंडर को ले जाने के लिए ऑक्सीजन एक्सप्रेस चलाने की एक परियोजना बनाई गई थी, ठीक है ना। उस टाइम पे अगर इस तरीके की लिक्विड मेडिकल ऑक्सीजन होती है उनको जो है ना दोस्तों एक स्थान से दूसरे स्थान तक ले जाने के लिए एक योजना बनाई गई। तो ये योजना जो है दोस्तों उन्नीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस से स्टार्ट की गई। RAILWAY की पहली ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेन मुंबई से विशाखापट्टनम के बीच में शुरू हो चुकी थी, शुरू हो चुकी है, शुरू हुई। इसी को इस ऑक्सीजन एक्सप्रेस के लिए दोस्तों क्या एक खास ग्रीन कॉरिडोर दिया गया जो कि roll on roll off train का है। कौन सा दोस्तों? Roll on roll off train का है जो ग्रीन कॉरिडोर दिया गया था, ठीक है। तो कुल मिलाकर आपको क्या क्या याद करना है इसमें से, आपको याद करना है दोस्तों एक तो उन्नीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को, ठीक, और एक मुंबई से लेकर विशाखापट्टनम के बीच में कौन सी, मतलब कौन सी सर्विस के थ्रू थी, roll on roll off train के बीच में, ठीक है ना। तीन हमारे क्वेश्चन हो गए यहाँ से, और बाकी जो हमने अभी करके आए हैं दोस्तों कौन सा इसमें से, ये वो Mumbai to Visakhapatnam. Next question आपकी स्क्रीन पर, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है सारे दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में आ सकता है, ठीक है ना, आपके एग्जाम में आ सकता है, पता नहीं कौन सा क्वेश्चन आ जाए। तो मैं मोस्ट प्रोबेबल जो दोस्तों मुझे लगता है कि हाँ आने की संभावना पूरी पूरी रहेगी तो वो आपको पूरा पूरा प्रोवाइड कराऊंगा, ठीक है ना। तो दोस्तों कंटिन्यू बने रहिए और साथ में दोस्तों अपनी तैयारी को करते रहना। क्या कह रहा हूँ, बार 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 कहता हूँ कि अपनी तैयारी को आप अच्छे तरीके से करते रहिए और साथ ही में दोस्तों हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर करते रहिए, ठीक है ना। जो भी दोस्त मेरा नया आता है और वीडियो देखता है, कुछ भी लेक्चर से संबंधित, dfccil से संबंधित कुछ भी देखता है, तो दोस्तों आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, बस आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, ठीक है ना। क्योंकि उससे क्या होता है दोस्तों, मैं भी मोटिवेट होऊंगा और आप भी मोटिवेट होंगे। जो भी मैं, जो भी मुझे या फिर मेरी नॉलेज के अकॉर्डिंग जो भी मैं आपको प्रोवाइड कराने की कोशिश करूँगा पूरी पूरी आपको दी जाएगी, ठीक है ना। तो देखिए दोस्तों नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, recently a Chinese ships with a radioactive material has reacted Hambantota port, ठीक है ना, sorry reached has reached Hambantota port, in which country this port is located. That's means हाल ही में रेडियो एक्टिव पदार्थ के साथ एक चीनी जहाज हम्बनटोटा बंदरगाह पहुंचा। अब ये जो बंदरगाह किस देश में स्थित है बताना जरा दोस्तों। हम्बनटोटा बंदरगाह कुल मिलाकर जहां पर चीनी ने अपना पूरा अधिकार जमा लिया है वो कहाँ पे स्थित है बताना जरा दोस्तों। Option A Pakistan, option B Sri Lanka, option C Maldives, option D Bangladesh.
ये जो बंदरगाह है हमारा किसमें है दोस्तों स्थित? श्रीलंका। किसमें? श्रीलंका में स्थित है ये हमारा बंदरगाह। कौन सा दोस्तों? हम्बनटोटा बंदरगाह, ठीक है ना। इस पे ही अब दोस्तों किसने ये लीज पर दे दिया था, किसने? श्रीलंका ने चाइना को। ये आई थिंक कंफर्म नहीं है, आई थिंक निन्यानवे वर्ष है कि नौ वर्ष है, ये कंफर्म नहीं है, अभी मैं आपको बता दूंगा कमेंट बॉक्स में, ठीक है ना दोस्तों। तो ये लीज पे दे दिया गया था किसने? श्रीलंका ने। किसको? चीन को, ठीक है ना। तो वहाँ पे पहुँचा था दोस्तों सबसे पहले रेडियो एक्टिव जो हमारा शिप था, रेडियो एक्टिव पदार्थ लेकर, ठीक है। अब आपको मुझे दोस्त बताना है कि श्रीलंका की जो दोस्तों ऑफिशियल लैंग्वेज है वो लैंग्वेज क्या है, श्रीलंका की कितनी कैपिटल है, ठीक है, और श्रीलंका के एट प्रेजेंट में पीएम कौन है और, और राष्ट्रपति कौन है, यानी प्रेसिडेंट कौन है, दोनों आप मुझे बताइएगा ज़रा दोस्तों, फास्टली बताना है, ठीक है ना। तो पीएम कौन है, प्रेसिडेंट कौन है और वहाँ की लैंग्वेज क्या है और उसकी कैपिटल कितनी है, ठीक है ना दोस्तों। इसकी एक कैपिटल नहीं है, इसकी दो कैपिटल हैं। अब कौन कौन सी आपको मुझे बताना है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्या है। According to the population expert of a which country India may soon become the most populous, नहीं पॉपुलर होगा कंट्री इन द वर्ल्ड, ठीक है। इसका मतलब किस देश की जनसंख्या के विशेषज्ञों के अनुसार भारत जल्द ही दुनिया की सर्वाधिक, सर्वाधिक आबादी वाला देश, कौन सा दोस्तों, सर्वाधिक आबादी वाला देश बन जाएगा, the most populous country in the world, people sorry, तो सर्वाधिक आबादी वाला देश बन जाएगा कौन? भारत। किसने कहा है, किसके मतलब कौन है विशेषज्ञ, कौन से देश के विशेषज्ञ हैं? तो क्वेश्चन अच्छा है। एक टाइम ऐसे आने वाला है दोस्तों कि हमारा देश जो है ना जनसंख्या के मामले में सबसे ऊपर निकल जाएगा, ठीक है ना, क्योंकि एट प्रेजेंट में चाइना चल रहा है one point four one I think उनकी इतनी जनसंख्या एक पॉइंट इकतालीस, ठीक है ना। तो अब हमारी कितनी है दोस्तों आप जानते हैं ऑलरेडी वन, जो दो हमारी 2011 की जनगणना के अनुसार 121 करोड़ थी, अब तो शायद 126 128 चल रही है दोस्तों, ठीक है ना, कितनी भी चल रही होगी। तो ऐसी वो 141 करोड़ है जिसकी है, कौन? चाइना। तो अब हमारा देश क्या हो जाएगा, आगे निकल जाएगा जनसंख्या के मामले में। किसने कहा है? पाकिस्तान, अमेरिका, चाइना, भारत। तो ये दोस्तों खुद किसने कहा है? चाइना ने कहा है। किसने? चाइना ने कहा है कि सन 2027 में भारत देश हमसे आगे निकल जाएगा जनसंख्या के मामले में। किसमें दोस्तों? जनसंख्या के मामले में। चलिए दोस्तों ये तो हो गया एक क्वेश्चन। अब मैं दोस्तों एक क्वेश्चन आपसे पूछना चाहूँ करंट अफेयर्स का है। हाल ही में भी एक स्टेट ने दो बच्चों की स्कीम लॉन्च की है, दो बच्चों की स्कीम। अगर दो बच्चे से ज़्यादा अगर किसी परिवार में दो फैमिली हैं, हम दो हमारे दो से, अगर कोई इस तरीके का दोस्तों हमारा एक स्लोगन है, अगर दो बच्चों से ज़्यादा उसके मतलब फैमिली में कोई किसी के दो बच्चे होते हैं तो उसके लिए दोस्तों कुछ सर्विस जो होती है ना गवर्नमेंट्स के द्वारा वो बंद कर दी जाएंगी, ठीक है ना।
आई थिंक गवर्नमेंट जॉब में भी उसको लिए बैठने नहीं दिया जाएगा। कुछ जो दोस्तों गल्ला मतलब राशन वासन का वो भी सारी चीज़ सर्विस मतलब उनको बंद कर दी जाएंगी। तो कौन से स्टेट ने ये वाली जो जनसंख्या कानून पर सबसे पहले लाने का जो बिल पेश करने वाली है वो कौन सा स्टेट है? तो आपको मुझे बताना है वो कौन सा स्टेट है, ठीक है ना। फास्टली मुझे कमेंट बॉक्स में बताना और इसका आंसर आपका हो जाएगा दोस्तों कौन सा, चीन। क्या है देखते हैं ज़रा, देखिए ज़रा दोस्तों ये क्या है। चीन के विशेषज्ञों का कहना है कि भारत जल्द ही दुनिया की सर्वाधिक आबादी वाला देश बन सकता है, जबकि संयुक्त राष्ट्र यूएन का मानना है कि भारत वर्ष 2027 तक चीन को पीछे छोड़कर दुनिया की सर्वाधिक आबादी वाला देश बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो एक महाशक्ति के रूप में आएगा दोस्तों वो टाइम है कि एक दिन कौन, इंडिया, अपना इंडिया भी एक महाशक्ति के रूप में उभरेगा। ठीक है, आज आप देख पा रहे होंगे सेना के मामले में हम कौन से स्थान पर है दोस्तों, टॉप से फोर्थ नंबर पे हैं। जनसंख्या के मामले में तो आप जानते हैं हम कौन से नंबर पे हैं, सेकंड नंबर पे हैं। और बाकी हम काफ़ी सेक्टर में भी, ठीक है ना, इसरो के मामले में भी दोस्तों हम टॉप में चलते हैं, टॉप फाइव और टॉप सिक्स में। ठीक है, इसरो जो हमारे दोस्तों जो कितने होते हैं दोस्तों, सैटेलाइट परीक्षण करते हैं सारा कुछ मामले में। तो ये धीरे धीरे हम भी एक महाशक्ति के रूप में उभरेंगे। वो समय दूर नहीं है जब हम एक दिन क्या होंगे दोस्तों, काफ़ी मतलब चाइना की तरह फेमस ज़रूर होंगे। आज भी है, ऐसी बात नहीं है। ठीक है, तो आप चलते हैं दोस्तों नेक्स्ट आगे। एक क्वेश्चन पूछ लूँ आपसे दोस्तों, यूएन, मैंने बात करी थी यहाँ पे संयुक्त राष्ट्र यूएन की। यूएन के इस टाइम पे जो है दोस्तों कौन महानिदेशक कहते हैं जिसको, महानिर्देशक वो कौन है, आप मुझे बताना कमेंट बॉक्स में ज़रा। ठीक है, महानिदेशक कौन है यूएन के। दोस्तों ये जो आप देख रहे हो ना, ये पीला पीला सा लिखा हुआ है, ये, ये वाला सिंबल, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, आपसे मैं एक्सपेक्ट करता हूँ इन चीज़ों की। ठीक है ना, आपसे मैं क्या करता हूँ दोस्तों, रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि ये ज़रूर पढ़ लेना ज़रूर। ठीक है, देखना ज़रा दोस्तों क्वेश्चन, ये तो चलो कोई बात नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where was the oxygen on wheels initiative launch in अट्ठाईस अप्रैल 2021। मतलब अट्ठाईस अप्रैल 2021 को ऑक्सीजन ऑन व्हील की पहल की शुरुआत, ऑक्सीजन ऑन व्हील्स पहल की शुरुआत कहाँ से हुई थी? चलिए दोस्तों अच्छा क्वेश्चन है, क्या है ये जान लेते हैं। Option A Haryana, Karnal Haryana, B Lucknow Uttar Pradesh, C Jaipur Rajasthan, D Ranchi Jharkhand. बताओ जरा दोस्तों, ऑक्सीजन ऑन व्हील ट्रेन है ये, ऑक्सीजन ऑन व्हील ट्रेन की शुरुआत कहाँ से हुई थी? तो ये हुई थी हमारे दोस्तों कौन से, करनाल हरियाणा से। कहाँ से दोस्तों? करनाल हरियाणा से। ठीक है, ये क्वेश्चन भी आपका करंट अफेयर से रिलेटेड हो गया। और साथ ही में दोस्तों बता दूं, करनाल हरियाणा में ही एक हमारा सबसे बड़ा दुग्ध संस्थान है। क्या नाम है दोस्तों उसका? दुग्ध संस्थान है, उसका नाम क्या है आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। ठीक है ना, आगे चलते हैं दोस्तों, नेक्स्ट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर ये रहा, क्या है? Which one of the following states groups is where passenger rail coaches manufacture in the large quantities. मतलब निम्नलिखित राज्यों में से वह कौन सा है जो यात्री रेल डिब्बों की बड़ी मात्रा में निर्माण करता है, वो कौन सा राज्य है इस तरीके का जिसमें सबसे ज़्यादा हमारे कौन से बनते हैं दोस्तों, पैसेंजर कोचेस बनते हैं। ठीक है, तो कौन सा है दोस्तों आप मुझे बताइएगा ज़रा ऑप्शन में। आपके दो ऑप्शन तो ये रहे आपकी स्क्रीन पर, क्योंकि मुझे लग रहा है आई थिंक आगे पीछे हो गए हैं, पंजाब और तमिलनाडु, और तमिलनाडु और पश्चिम बंगाल।
और दो क्वेश्चन आप, दो ऑप्शन ये होंगे आपके, पश्चिम बंगाल और पंजाब, उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। तो दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कौन कौन से सारे हमारे ऑप्शन थे। ये देखिए ना, देख रहे हो अपनी स्क्रीन पर, ये थे वो हमारे चारों ऑप्शन, पंजाब तमिलनाडु, तमिलनाडु पश्चिम बंगाल, पश्चिम बंगाल पंजाब और उड़ीसा और पश्चिम बंगाल। क्या थी इसकी बात तो पैसेंजर कोचेज, ठीक है, पैसेंजर कोचेज सबसे ज़्यादा कहाँ पे बनते हैं, कहाँ पर बनते हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन था। तो ये था हमारा दोस्तों, इसका आंसर हो जाएगा आपकी स्क्रीन पर है पंजाब और तमिलनाडु। कौन दोस्तों? पंजाब और तमिलनाडु, ठीक है दोस्तों। थोड़ा सा क्वेश्चन ये क्या हो गया, आगे पीछे हो गया, फिर भी आप समझ लेना। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, ये रहा, अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, ठीक है। क्या कह रहा है इसमें, between which two cities Sushasan Express is launch by the central government will run. That's means is the केंद्र सरकार द्वारा शुरू की गई सुशासन एक्सप्रेस ट्रेन किन दो शहरों के मध्य चल रही है, चलेगी, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, सुशासन दिवस कब मनाया जाता है और किस व्यक्ति के, मतलब कौन से व्यक्ति थे जिनके टाइम पे मनाया जाता है, कौन थे महापुरुष वो सुशासन दिवस। सिंपल सी बात है दोस्तों, इसमें ऑप्शन नंबर ए ग्वालियर और लखनऊ, बी ग्वालियर और गोंडा, ग्वालियर और हजरत निजामुद्दीन और ग्वालियर और इंदौर। तो बताना जरा दोस्तों इसमें क्या हो जाएगा आपका। इसमें हमारा ऑप्शन ऑलरेडी दिखाई दे रहा होगा आपको, ग्वालियर और गोंडा। ग्वालियर और गोंडा के मध्य चलाई गई थी सुशासन एक्सप्रेस ट्रेन। अब वो महान पुरुष कौन है जिस जिस जिनके उपलक्ष्य में दिन बनाया जाता है, आपको मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना है, ठीक है ना, क्योंकि जो स्टूडेंट तैयारी कर रहे होंगे वो तो बता ही देंगे, सिंपल सी बात है। और जो वैसे ही टाइम फोड़ रहे होंगे तो उनको तो कुछ कह ही नहीं सकता मैं, ठीक है। तो वो तो अपना बस इससे तो अच्छा है कि कहीं कुछ और ही कर लें। iPaper classes subscribe now fast, ये आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट बन जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, who was the first railway minister resign to resign due to a train accident. Rail दुर्घटना के कारण इस्तीफा देने वाले प्रथम रेल मंत्री कौन थे? तो भैया हमारे प्रथम रेल मंत्री आप देख भी पा रहे होंगे अपनी स्क्रीन पर, कौन थे? यही थे लाल बहादुर शास्त्री। कौन थे दोस्तों? लाल बहादुर शास्त्री ही थे हमारे सबसे पहले कौन रेल मंत्री, जिन्होंने क्या करा था दोस्तों, रेल दुर्घटना के टाइम पे क्या दे दिया था, इस्तीफा दे दिया था, ठीक है। तो वो तो थोड़ा सा आगे पीछे हो रहा था क्वेश्चन, इसलिए मैंने आपको बताने की पूरी पूरी कोशिश कर दी थी, ठीक है। In which year railway employees insurance scheme start, that's means rail कर्मचारी बीमा योजना किस वर्ष शुरू हुई, ठीक है। रेल कर्मचारी बीमा योजना किस वर्ष शुरू हुई, बताइए ज़रा दोस्तों।
तो इसमें ऑप्शन है 1980, 1988, 1977, 1978। तो इसका ऑप्शन है दोस्तों कौन सा? 1977। कौन सा दोस्तों? 1977 में रेल कर्मचारी बीमा योजना शुरू की गई थी। याद कर लेना, ये आपके लिए एग्जाम में इंपॉर्टेंट है, आ भी सकता है, 100% आ सकता है, ठीक है ना, 100% आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चल रहे हैं दोस्तों। जैसे कि आप अपनी स्क्रीन पर देख भी पा रहे होंगे क्या है, who is the father of railway. Railway का पितामह किसे कहा जाता है? क्या है दोस्तों, RAILWAY का पितामह किसे कहा जाता है? बताइए दोस्तों, क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, who is the father of Indian rail, sorry, who is the father of railway. Railway का पितामह किसे कहते हैं? तो ऑप्शन है Rudolf Diesel, Richard Trevithick, George Stephens या रॉबर्ट। तो इसका आंसर आ जाएगा दोस्तों आपका कौन सा? जॉर्ज स्टीफंस को हम RAILWAY का पितामह कहते हैं, ठीक है ना। और फादर ऑफ indian railway किसे कहते हैं दोस्तों, बताओ जरा कमेंट में, फादर ऑफ indian railway. और दोस्तों मैं आपको एक अपडेट देना चाहूँगा, जिस भी भाई ने हमारी history की, कौन सी दोस्तों जो मैं आपको mcq करा रहा हूँ, इसकी history की पूरी कंप्लीट क्लास मेरे इसी चैनल पर अपलोड है, PLAYLIST- में जाइए जरा देखिएगा, अपनी तैयारी को अच्छे तरीके से करो, ठीक है ना। मैंने पूरी कंप्लीट क्लास और पकड़ प्लस महा मैराथन सब कुछ अपलोड किया हुआ है, इस चैनल पर जाओ देखो, dfccil एग्जाम से ओरिएंटेड है, पूरा एकदम 90% ओरिएंटेड है, देख लेना एक बार, ठीक है ना। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर क्या है, ये है दोस्तों हमारा विश्व का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन कौन सा है? विश्व का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन कौन सा है, कौन सा है दोस्तों? ये हो जाएगा हमारा लिवरपूल, स्टॉकटन और डॉर्लिंगटन और छत्रपति शिवाजी टर्मिनल। तो ये है हमारा ऑप्शन नंबर ए। कौन सा दोस्तों? विश्व का सबसे पुराना रेलवे स्टेशन है हमारा लिवरपूल, ठीक है। कहाँ पर है? लंदन में। कहाँ पर है दोस्तों? लंदन में स्थित है ये हमारा। आगे चलते हैं दोस्तों। देखिए दोस्तों आपकी स्क्रीन पर एक क्वेश्चन आया हुआ, कौन सा? Where is the National Academy of Indian Railway. National Academy है दोस्तों, ध्यान से देख लेना, National Academy of Indian Railway. इसके ऑप्शन है Vadodara Gujarat, option number B Jaipur, option number C Delhi और ऑप्शन नंबर डी कौन सा दोस्तों? कोलकाता। तो बताइए जरा दोस्तों इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दोस्तों हमारा कौन सा? वडोदरा गुजरात। तो नेशनल अकेडमी ऑफ RAILWAY की कहाँ पर है दोस्तों? वो वडोदरा में है। कहाँ पर? वडोदरा में है, ठीक है ना। कहाँ पर है? वडोदरा में है हमारी कौन सी? National Academy of Indian Railway, ठीक। और साथ ही में दोस्तों मैं आपको बता दूं, national museum, national museum of Indian railway कहाँ पर है? अगर आप नहीं जानते तो ये है हमारा दिल्ली में। कहाँ पर है दोस्तों? दिल्ली में है हमारा ये कौन सा? नेशनल म्यूजियम ऑफ RAILWAY, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे क्वेश्चन है एसएमएस सर्विस।
ट्रेन का स्टेटस देखने के लिए दोस्तों एसएमएस सर्विस लॉन्च की गई थी, कब से स्टार्टिंग की गई थी? तो इसके ऑप्शन आपकी स्क्रीन पर ही रहे, ठीक है। बताइए ज़रा दोस्तों इसमें से कौन सा ऑप्शन नंबर है, सत्रह, अट्ठारह, उन्नीस, बीस। तो ये की जाती है हमारी कौन सी दोस्तों, 2017 में। तो ये सर्विस स्टार्ट की जाती है हमारी 2017 में, ठीक है ना। आगे चलते हैं दोस्तों, तो चलते हैं दोस्तों आगे। नेक्स्ट क्वेश्चन आप अपनी स्क्रीन पर देखेंगे क्या है, तेजस एक्सप्रेस ट्रेन। कौन सा है दोस्तों? तेजस एक्सप्रेस ट्रेन। अब तक कितनी तेजस एक्सप्रेस ट्रेन चलाई जा चुकी हैं, ये क्वेश्चन। प्लस पहली तेजस एक्सप्रेस ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चली थी, ठीक है ना दोस्तों। दूसरा क्वेश्चन, तो ये आपको मैं सारा कुछ बताना है कमेंट बॉक्स में। ये क्वेश्चन मैंने आपके लिए छोड़ दिया, ठीक है ना। ये दोस्तों क्वेश्चन मैंने आपके लिए तैयार किया था, ठीक है ना। ये आप मुझे बताइए कि तेजस एक्सप्रेस ट्रेन पहले से पहले कहाँ तक चली थी, प्लस कितनी ट्रेनें अब तक चल चुकी हैं, वो सारा कुछ आपको मुझे बताना है कमेंट बॉक्स में। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। इससे पहले मैं आपको बता दूं दोस्तों, जो हमारे चैनल्स के द्वारा जो क्या क्या आपको फीचर्स यानी कि क्या क्या जो लेक्चर अपलोड किए जा रहे हैं, जिससे कि आपकी तैयारी अच्छे तरीके से इंप्रूव हो सके और दोस्तों आप अपने एग्जाम को क्रैक कर सकें। तो इसमें दोस्तों मैंने ipaperclasses अपने चैनल पर CRM कंप्लीट करा दिया, कस्टमर रिलेशनशिप मैनेजमेंट की पूरी क्लास कंप्लीट करा दी है दोस्तों, इंडिविजुअली करा दी है, क्योंकि इसमें आई थिंक मेरे एक से लेकर उनतीस तक की पूरी क्लास पड़ी होंगी अप्रॉक्सीमेट, ठीक है। और प्लस mcq, जैसे आज मैं आपको करा रहा हूँ mcq, मैंने इसके पहले भी mcq कराए हुए हैं, जाकर आप देख लेना PLAYLIST- में। और साथ ही में दोस्तों जिस भी भाई को अगर टाइम कम लगता हो तो महा मैराथन की क्लास भी मैंने आपके लिए बनाई है दोस्तों, ठीक है ना। पीडीएफ भी प्रोवाइड करा रखी है दोस्तों, सभी की सभी की पीडीएफ भी प्रोवाइड करा रखी है। बहुत अच्छे तरीके से हैंडमेड नोट्स हैं दोस्तों, आप बता दे रहा हूँ आपको, हैंडमेड नोट्स हैं, बहुत अच्छे तरीके से कराई है, ठीक है ना। जाकर एक बार ज़रूर देखना, ठीक है ना, एक बार देखना जरूर, फिर उसके बाद में आपका डिसीजन आप क्या करते हो, ठीक है ना, एक बार जाकर जरूर देख लेना बस। तो CRM की महा मैराथन वो भी मैंने आपको प्रोवाइड करा दिया। साथ ही में दोस्तों history of indian railway and dfccil ये भी मैंने आपको कंप्लीट करा चुका हूँ, ठीक है ना। जो आपका mcq करा रहा हूँ दोस्तों, इसी तरीके से मैंने इसको ऑलरेडी क्लास को कंप्लीट करा चुका हूँ। एक तो इंडिविजुअली आई थिंक इसकी भी क्लास दोस्तों एक से लेकर आई थिंक पच्चीस बीस जितनी भी होंगी देख लेना आप, PLAYLIST- मैंने बनाई हुई है। और प्लस इसके mcq आज मैं आपको करा रहा हूँ दसवां Practice set, इससे पहले मैंने नौ Practice set आपको कंप्लीट करा चुका हूँ, ठीक है। और साथ ही में दोस्तों जिस भाई को फिर दोबारा कह रहा हूँ टाइम कम लगता हो तो महा मैराथन देख लेना, महा मैराथन भी बनाई हुई है, बहुत ही बेस्ट वे में बनाई हुई है, प्लस पीडीएफ भी मैंने आपको प्रोवाइड करा चुका हूँ उसकी सारी की सारी, ठीक है ना। क्योंकि स्टूडेंट्स के हित में ही दोस्तों ये चैनल चल रहा है, जैसा स्टूडेंट कमेंट्स करते हैं वैसे ही मैं दोस्तों उसको करने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ अगर वो बेस्ट है तो, ठीक है ना। नेक्स्ट आगे देख पा रहे होंगे current affairs plus important topics. कुछ मैं दोस्तों अगर लगता है कि करंट अफेयर्स जो दोस्तों मोस्ट है वो भी कराने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। और जो डियर स्टूडेंट कमेंट्स करते हैं कि सर इस पर वीडियो लेकर आइए, वो भी मैं आपके लिए बनाने की प्रोवाइड करता हूँ दोस्तों, क्योंकि स्टूडेंट्स के हित में मैं फिर भी अब बता रहा हूँ, स्टूडेंट्स के हित में काम चल रहा है तो सारा कुछ हम उनके थ्रू ही करेंगे, ठीक है ना। ये चैनल अपना नहीं है, ये दोस्तों आप ही का ही है, ठीक है ना। बस आगे न्यू मूवमेंट्स ऑफ इंडिया, कौन से फ्लोरा एंड फ्लोना कहाँ कहाँ पे है दोस्तों। मैं सोच रहा हूँ कि इसके लिए दोस्तों अब एक नया मतलब सेशन स्टार्ट करा जाए कि कौन सी चीज़ कहाँ पर है, ठीक है ना। जैसे कि अगर आपसे पूछ लिया जाए कि खजुराहो के मंदिर कहाँ पर स्थित है, तो ये एमपी में स्थित है। तो दोस्तों इस तरीके का सोच रहा हूँ मैं आपके लिए एक मोस्ट इंपॉर्टेंट सेशन लेके आऊँ, ठीक है ना, क्योंकि हमारे एग्जाम में किसी न किसी में पूछ ले जाते हैं, ठीक है न। और plus importance update in a community post, जो अपडेट होती है वो तुरंत ही मैं अपने कम्युनिटी पोस्ट पर डाल देता हूँ, ठीक है ना। अगर मुझे लगता है कि हाँ ये हमारे स्टूडेंट से रिलेटेड है तो उसको फास्टली क्या करना चाहिए दोस्तों, कम्युनिटी पोस्ट पर डाल देता हूँ, जिससे कि आप क्या होते रहें, अवेयर होते रहें तुरंत के तुरंत। आगे चलते हैं दोस्तों, ये हमारा फीचर्स था चैनल का। आगे देखिए अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। अब अगला क्वेश्चन आ गया, double decker express train, double decker express train या फिर U D U D A Y Uday, ठीक है ना। तो ये दोस्तों की गई थी 10 जून 2018 को स्टार्टिंग की गई थी इस ट्रेन की, डबल डेकर। आपने देखा होगा एक ऊपर सवारी बैठती है, एक नीचे सवारी बैठती है, और जब भी चलती है आपने देखा भी होगा बस होती है डबल डेकर, ऐसी होती है दोस्तों। कौन सी ट्रेन भी है। सबसे पहली ट्रेन चलाई गई थी कोयम्बटूर से बेंगलुरु के बीच में, और दूसरी ट्रेन चलाई जाती है विशाखापट्टनम से विजयवाड़ा के बीच में, ठीक है। तो ये तो हमारे इसके क्वेश्चन के आंसर थे। अब देख लेते हैं यू डी ए वाई, इसको उदय नाम किस तरीके से, इसका एक दूसरा नाम भी है, क्या है, उदय, उत्कृष्ट डबल डेकर एयर कंडीशनर यात्री एक्सप्रेस ट्रेन। क्या नाम है दोस्तों, उत्कृष्ट डबल डेकर एयर कंडीशन यात्री एक्सप्रेस ट्रेन है इसका नाम, ठीक है। तो याद कर लेना, हो सकता है कि आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन जरूर आ जाए, ठीक है ना, क्योंकि मुझे लग रहा है कि या तो उदय के नाम से आए या फिर कब स्टार्ट की गई थी ये आ जाए, पहली ट्रेन कहाँ से कहाँ तक चलती है, और उदय ये वाला जो है दोस्तों इसकी फुल फॉर्म पूछ लिया, कुछ भी पूछ सकता है, ठीक है ना। तो ये हुआ दोस्तों हमारा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। और दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, और अपने दोस्तों जो भी dfccil की तैयारी कर रहा है उसको शेयर कर देना, ठीक है ना। देखिए ज़रा दोस्तों स्क्रीन पर आपकी क्वेश्चन है, which is the luxury train of India, यानी कि भारत की लग्जरी ट्रेन इनमें से कौन सी है। तो इनमें से कौन सी दोस्तों जो भारत की लग्जरी ट्रेन है वो कौन सी है, द गोल्डन चैरियट, राजधानी, कालका शिमला या फिर श्री रामायण एक्सप्रेस। बताइए ज़रा दोस्तों। ये है आपकी the golden chariot express train. कौन सी दोस्तों, the golden chariot express train है। कब स्टार्टिंग की जाती है वो सारा कुछ पढ़ेंगे, बताया हुआ है, देखने ज़रा दोस्तों। ये हुआ हमारा यहाँ पे, देखो दोस्तों क्या है, द गोल्डन चैरियट ट्रेन 2008 में स्टार्ट की जाती है। कहाँ से कहाँ तक चलाई जाती है वो सारा कुछ देखते हैं। ये जो ट्रेन थी हमारी कहाँ से दोस्तों, स्टैंड को इंटीग्रल कोच फैक्ट्री पेरम्बूर ने बनाया था, यानी कि जो सॉरी इस ट्रेन को जो दोस्तों किसने बनाया था, आईसीएफ कौन सी थी दोस्तों, पेरम्बूर चेन्नई की, ठीक है ना, पेरम्बूर चेन्नई वाली उसको कोच फैक्ट्री ने बनाया है। साथ ही में दोस्तों इसका जो ऑपरेशन है ना वो कौन से स्टेट के द्वारा होता है, कर्नाटक स्टेट टूरिज्म के द्वारा होता है, ठीक है। एक क्वेश्चन ये हो गया, एक क्वेश्चन ये हो गया, ठीक है, कर्नाटक स्टेट टूरिज्म के द्वारा होता है। और ये ट्रेन कहाँ कहाँ जाती है, कर्नाटक, गोवा, केरल, तमिलनाडु, पांडुचेरी से होकर जाती है। कौन सी train, the golden chariot express train.
और यही ट्रेन दोस्तों इस तरीके की ट्रेन है जिसे एशिया लीडिंग लग्जरी ट्रेन का अवार्ड भी मिला था 2013 में। क्या मिला था दोस्तों? एशिया लीडिंग लग्जरी ट्रेन का अवार्ड भी मिला था 2013 में, ठीक है। तो इस तरह की दोस्तों हमारी टोटल कितनी ट्रेन है लग्जरी? पाँच ट्रेन है, पाँच, जिसमें एक मैंने आपको आज बताई है, ठीक है ना। ये कितनी ट्रेन है दोस्तों? पाँच ट्रेन है और एक मैंने आपको बता दी है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे देख पा रहा हूँ अपनी स्क्रीन पर वही जो दोस्तों हमारे फीचर्स हैं, क्या क्या मैं आपको प्रोवाइड कराने की पूरी पूरी कोशिश कर रहा हूँ। एक बार फिर रिवीजन मार लेते हैं। कंप्लीट CRM की क्लास करा दी है, CRM मैराथन भी करा दिया, history of indian railway भी करा दिया और इसका महा मैराथन भी करा चुका हूँ, ठीक है ना। और इकोनॉमिक्स एंड मार्केटिंग भी हो गया है दोस्तों, साथ में साथ में करंट अफेयर्स भी दोस्तों मुझे लगता है वो इंपॉर्टेंट है, वो कराने की पूरी पूरी स्टार्टिंग करेंगे हम। इंपॉर्टेंट टॉपिक्स भी जो दोस्तों कमेंट्स करते हैं उसके भी आप में बताने की पूरी पूरी कोशिश करता हूँ। ये सेशन सोच रहा हूँ मैं नया लेके आऊँ आपके लिए, ठीक है ना, फ्लोरा एंड फोना के नाम से या फिर न्यू मूवमेंट्स ऑफ इंडिया के नाम से। और इंपॉर्टेंट अपडेट्स तो आप जानते हैं ऑलरेडी मैं प्रोवाइड करा ही देता हूँ, ठीक है। तो ये था हमारा दोस्तों आज का इंपॉर्टेंट सेशन और यहीं पर अपने सेशन को हम एंड करते हैं। और साथ ही में दोस्तों मैं अपने रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि यार चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ ही में जो भी dfccil की तैयारी कर रहा है उसको शेयर ज़रूर कर देना दोस्तों, ठीक है ना। क्या कर देना? शेयर ज़रूर कर देना, ठीक है। तो thank you all of you, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।